दुर्ग जिली के धमदा ब्लॉक के ग्राम पंचायत घोटवानी में डायरिया का प्रकोप बढ़ता जा रहा है। बदा दे कि कम से कम 30 लोग इस बिमारी के शिकार हो चुके हैं। स्वास्त विभाग के अनुसार जादतर लोगों ने सरकारी अस्पताल को छोड़कर प्राइविट में इलाज करानी के चक्कर लगा रहा है। सुतरों से पता चला है कि यहाँ बिमारी फैलने का मुखे कारण नल का पानी पी रहा जिसे लोगों ने पीने के लिए प्रयोग किया है। नल के पाइप कई जगह से लिकेज हैं जो नाली से होते हुए गुजरते लोगों के घरों तक पहुँच रहा है। बैराल दियम ने डायरिया रुकने के लिए गरामिडों से चर्चा कर घरों को साफ सफाई रखने, पानी उबाल कर पीने तथा घर के आसपास पानी जमा नहीं रखने की अपील की है